यहाँ friends, society for applied microwave electronics engineering and research में ये वैकेंसीज निकली हुई हैं साइंटिस्ट ग्रेड सी की और साइंटिस्ट ग्रेड बी की, जहाँ पर साइंटिस्ट ग्रेड सी की दो पोस्ट, साइंटिस्ट ग्रेड बी की 28 पोस्ट निकली हुई हैं, जो कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब मैं इसेंशियल क्वालिफिकेशन बताऊंगा, ठीक है। साइंटिस्ट ग्रेड सी के लिए आपको बैचलर डिग्री किसमें होना चाहिए, टेक्नोलॉजी में या फिर मास्टर डिग्री होनी चाहिए, टेली कम्युनिकेशंस या इलेक्ट्रॉनिक्स में आप एम ई या एम टेक भी हो सकते हैं और इसमें चार साल का एक्सपीरियंस मांगा हुआ है, ठीक है। और साइंटिस्ट ग्रेड बी में बैचलर डिग्री आपके पास होनी चाहिए टेक्नोलॉजी में, ठीक है। इसमें आपको इलेक्ट्रॉनिक्स मतलब टेली कम्युनिकेशंस में भी होनी चाहिए, ठीक है। और इसके अलावा साइंटिस्ट बी के लिए जो निकली हुई है पोस्ट इलेक्ट्रॉनिक्स की, उसके लिए आपको मास्टर डिग्री या फिर बीटेक इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेली कम्युनिकेशन में होना चाहिए, एमटेक भी होना चाहिए। अगर आप आपको अगर आप एमटेक हैं तो आपको इसमें प्रेफरेंस दी जाएगी, ठीक है। इसके अलावा आप अपने स्क्रीन पे जॉब डिस्क्रिप्शन भी देख सकते हैं, design and development and testing R N D का जॉब इसमें है। उसके अलावा कई सारी और इसमें पोस्टें भी निकली हुई हैं अलग-अलग कैटेगरी की, जिसमें कि अगर आप साइंटिस्ट हैं, साइंटिस्ट ग्रुप बी में फिजिसिस्ट हैं तो फिजिक्स होना चाहिए आपको, एमएससी फिजिक्स या एम ठीक है। उसके अलावा अगर आप रेडियोलॉजी में हैं तो रेडियो लॉजिकल फिजिक्स भी, तो काफ़ी तरीके से इसमें अलग-अलग कैटेगरीज वाइज पोस्ट निकली हुई हैं। आप अपनी क्वालिफिकेशंस के अनुसार इसमें चेक कर सकते हैं। इसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप वहां से जा जाके इसको डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। और उसके अलावा इसमें जो सिलेक्शन प्रोसीजर होगा तो इस selection will be done through a written examination and interview, ठीक है। इसमें स्टेप वन स्टेप टू यानी कि रिटन और देन इंटरव्यू होगा, देन आपका सिलेक्शन होगा। और अप्लाई कैसे करना है मैं आप अपनी स्क्रीन पर जूम करके आपको दिखा सकता हूँ कि recruitment dot SAMEER dot G O V dot in पर जाकर आपको ऑनलाइन इसमें अप्लाई करना है, ठीक है। तो अब चॉइस ऑफ सेंटर रिटर्न, आप इसमें अपनी चॉइस ऑफ सेंटर की रिटर्न एग्जामिनेशन की देख सकते हैं, specially for Mumbai, Chennai and Calcutta, ठीक है। जो एप्लीकेशन फ़ी होगी और जनरल एंड ऑल अदर के लिए चार सौ और अदर कैटेगरीज के लिए टू हंड्रेड, ठीक है। आप इसमें डायरेक्ट ऑनलाइन इसमें एन ई एफ टी के थ्रू पे कर सकते हैं। इन्होंने अपनी मोबाइल अपने बैंक का सारा डिटेल दे रखा है जो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, ठीक है। तो ये सारे डिटेल्स हैं, इसका मैं लिंक जो है अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप जाइए और फॉर्म भरिए और साइंटिस्ट बनिए। कहाँ पर? Society of applied microwave electronics engineering and research यानी SAMEER में।